असलाम अलेकुम जी स्टूडेंट्स आज असी जदीद शाहिरी दा पज्वा टॉपिक पढ़ा गी कलाम पीर फदल गुजराती है असी पहले चार शाहिर जड़े पढ़े उना विच्व पहले तिन जदीद नज्म दे मौडरन वर्स या फ्री वर्स दे शाहिर ने चोथा शाहिर मवात ते डाक्टर फकीर मामत फकीर कौमी शाहिरी सी लास्ट दो टापिक पीर फदल गुजराती ते रौफ शेख एना दोना दिया घजला शामिलने वर्डस लेवस वेच पीर फदल गुजराती दी घजल गुई उत्ते साड़ा फोकस रहेगा वैसे जड़ी किताब कलाम पीर फदल गुजराती एनो एड़िट कीता है सोदे आए तद्वेन कीता है डाक्टर नबीला रह्मान साहिबा ने एदे विच पीर फदल गुजराती दा सारा कलाम शामिल लेकिन असी उस सारे कलाम विच्चों सिरफ जड़ाए पीर फदल गुजराती दी घजल गुई वाली हैसियत उते क्वेस्चन पढ़ागे और यह हुई मोस्टली पेपर विच पुछ आजाएंगा क्योंके पीर फदल गुजराती साहब बतोर गजल गो वड़े शायर ने नजम दे हवाले ना लेना भी ज्यादा शौरत नहीं जी इना दा तारफ जी पंजाबी क्लासी की शायरी वेच पीर फदल गुजराती चूंके घजल ने शायर ने इस वस्ते हैसी पहले थोड़ा जया घजल बारे भी गाल करागे अगर इना दे क्वेस्चन आए ते घजल बारे थोड़ा दसे आजाएगा पंजाबी क्लासी की शायरी ते लोग शायरी क्लासी की शायरी जड़ी उसी पड़ी बावा फरीद शाह हुसें, सुल्तान बावू, बुले शाह, वारिस शाह, मिया, नुहम्मद बख्ष को गएरा इससे तरह लोक शायरी, लोरी, बोली, माया, ढोला बगेरा बेशमार सिंफां पंजाबी अदर विच मौजूद ने और एह हुई वज़ा है कि गजल पंजाबी विच थोड़ी है चुकि गजल पंजाबी शायरी दी अपने सिंफ नहीं है, अडॉप्टेड सिंफ है परशियन तों पंजाबी वेच चाहिए, तो गजल पंजाबी दी अपने सिंफ नहीं होन दी वज़ा तो थोड़ी लिखी गई लेकिन फिर भी इन्हीं थोड़ी नहीं, आई कल तसली बख शायर पंजाबी गजल लिख रहे नहीं अर्दु फार्सी ते अर्बी तो आणवाली गजल पंजाबी वेच काफी अर्था बाद आई, हाले भी बाकी से इन्फांदी निस्पट गजल काटे पंजाबी गजल दा पहला शायर, अब्जेक्टिव जी क्वेस्टन पुछे आ जा सकता है, शामुराद खान पुरी पंजाबी गजल दा सब तो पहला शायरे, इस तो बाद फिर मुला बख्षकुष्टा पंजाबी शायरी दे, पंजाबी गजल दे, ओ शायर ने जेना नो पहला साहिब दिवान शायर मनने आगे आई, शामुराद तो लह के मुला बख्षकुष्टा तक पंजाबी गजल थ जो एना दा दीवान छपिया सी और उस दीवान दी वज़ा तो है पहले साहबे दीवान शायर मनने जान दे दीवान के नो कहन देने जस तरह दीवान गाले बे दीवान घजला दे उस मजमूवे नो किया जान दे जदे वे रदीफ वार खजला शामिल कीतियां गया हूं नहीं मिसाल देता उर्थे अल्फ बे पे ते टे से रधी दे हिवाले नल हर अल्फाबेट यानि ज्यद्ध वे जिज़ वे शिरफ गजला शामल होन गिया मतफर्रक रडियफ निया तर्पीब बार नहीं होन गिया और मुकमल हरूफ दहजीद मताबक भी नहीं होन गिया गजला दा मजमूआ दे हो सकता है दीवान नहीं हो सकता मुला बक्ष कुष्टासाब पहले साहिब दिवान शायर ने और isolation अपने इससे दिवान दे एक अलिफ रदीफ दी गजल मेरा इस गजल दी रदीप है और दीवान इस पूरी गजल दा काफिया है जिदा एक शहर सामने देता हुए है अलफ रदीफ दी घजल वेच एना ने अपनी एवली हैसियत दसीए कोई लिखे तारीख ते याद रखे बखशी रबने इज़त है खास मैंनो कोई लिखे तारीख ते याद रखे यानि कोई भी बंदा जड़ा पंजाबी घजल दी तारीख हिस्टरी लिखेगा और याद रखे कि अल्ला पाक ने मैंनों खास इज़त बखशी है कि शेरा वेच पंजाबी दे सब को लो पंजाबी शेरा वेच सब तो पहले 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 चपया है दीवान मेरा कि पंजाबी घजला वेच पंजाबी शेरा वेच सब तो पहला जड़ा दीवान है वो मेरा दीवान चप्याद और याद रखो 1903 दीवाने कुष्टा देना अनल चप्यादी मौला बक्ष कुष्टा तुपाद पीर फजल गुजराती साथ ओ शायर ने जना ने गजल नो रवायत तो कड़ के जदीदियत वल मुड़ रहा पंजाबी गजल ज्यादा तर कुष्टा साथ तक जड़ी रवायती लिखी जा रही सी रवायती इस वास्ते के गजल जित हुआई ये पर्शियन विच्चों और फिर अर्दू विच्च गजल सी सारी इसे मौजबात रवायती सी पिर फजल गुजराती ने घजल नो रवायत विच्चों काड़ के यनि प्यार, महबत, महबूब, जुल, फो, रुक्सार, गुल, बुल, बुल, इस तरह दे बेफजूल किसम दे मौजबात सी घजल दे पिर साथ ने नमे मौजबात हालाते हाजरा दे मौजबात, जड़े ट्रेंड नमे चल गए सी जड़े या नमे तहरीकां आ रहे हैं सी उस सारी या पंजाबी घजल वेच बियान की थिया इस तरह ना पंजाबी घजल नो दूज़े हम असर दे बड़िया जबाना दे बराबर खड़ा कर देता, पीर फजल गुज़ाती सहाब नो इससे वज़ा तो पंजाबी घजल दा मुजदत या इमाम भी किया जंदा है अच्छा जी इसी इंट्रो वेच नहीं लिखना जी ज्यादा नहीं लिखना बाकी जड़ाए ना दा इस शक्सियत दा, इसी पढ़ दाने अब्जेक्टिव वास्ते सिरो इस तो पहले घजल दास्तिया घजल की होंदा है घजल याद रखो, अर्बी जबान विच कसीदा एक सिन्फ है जड़ी कबल अज़ इसलाम भी मौजूद सी जड़ी तारीफ, शायर मुख्लिफ लोकां दी, बादशावां दी, किसे करेक्टर्स दी, तारीफ करदा सी यानि तारीफी सिन्फ है कसीदे दा, आठ नौ इससे होंदेने, जिना विच एक हिस्सा तश्बीब कहलादा है परशियन वालियाने, फार्सी वालियाने, उत तश्बीब अर्बी तो लेके, फार्सी विच उनु घजल दना दे दिता दूसरी रवायते देबारे आए कहीं जन्दी है, कि एरानी लोक गीच सी, चामा उदे तो, उदे विच ना थोड़ी बहुत तब्दिली करके, उनु घजल दना दे दिता बारहाल जो भी होए, घजल दे डैफिनेशन की है, लोक भी मतलब दे ए होई है, कि कहनदे ने घजल तो निकलिया है, घजल परशियन विच हिरन नो कहनदे ने, हिरन पिछ जिस पे ले शिकारी कुटे लग जान, तो उदे मुझ विच जड़ियां, दर्दनाक किसम दियां, आवाजां निकल दियां ने उन्हों घजल किया जंदा है, बारहल ज़कल जड़ा इस्तला दे मताबके दी तारीफ, औरतां दियां गलना या औरतां दे खुबसूरती दियां गलना करना घजल कहलना है, लेकिन इन असारी है डैफिनेशन दे जदीद घजल दा कोई एदा असल ज़े मोजगा जयाता है रोदो बदले 1906 वे जदो प्रोग्रेसिव मूवमेंट आई, जस तरह सी डाक्टर फकीर चे लास्ट टाइम पढ़े हाँ सी, के शायर नो जिमादार होना चाही दा है कि अपने आल दो आले दे लोकां दे, मसायल नो अपने शायरी दे ज जाए ताके उना दा कोई मुनासिब हाल समने आ सके, गजल दी हायत की होन दिया जी, एदी फार्म की होन दिया, गजल किस तरह बन दिया, या गजल लिखन वास्ते की चीज़ां जरूरी ने, एंड वेच जो थे असनाफ ए अदर देतिया हूं याने, उते गजल है, और तो मुरादे गजल दा पहला शेर, एदे वेच की होन दा है, एदे जी रदीफ और काफिया पता लग देने, यानि मतला वेच दोनों मिसरे जड़ेने, उना जी रदीफ और काफिया जरूर होन दा है, सो मतला दी तारीफ, गजल दा ओ पहला शेर, जदे वेच दोनों मिसरे, र मक्ता यानी कता होना आखरी शेर अगर शायर ओदे विच अपना शार्ट नेम या तकल्स यूज़ ना करे ते फिर मक्ता नहीं होएगा बलके घजल दा आखरी शेर होएगा इस सप्राइब ते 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 याल गजल विच गजल दे मतला और मक्ता तो इलावा बाकी जिनने भी शेर होएगे उनना दा सिर्फ दूसरा दूसरा मिस्टरा मतला नाल रदीफ ते काफिया मिलदा हुएगा मिसाल देत और फे एक शेर वे批़े जो बोल जबानों निकल गया और तीर moments निकल गया दोनों मिस्रे हमें काफिया मौजूद है जबानों पहले मिस्रे अर मिस्रे हमें आखरी दा मकता है हुण काशरतों की पुछ दे हो जा दर्थ बायानो निकल गया काशर सलीम काशर दी घजल है काशर उन्हें अपना तखल्स यूज कीता है इसे तरह इदे हुर्ग साथ आठ नौ शेर ने तकरीबन यारा शेरा दी घजल है शैतान करें जहानो काशर और निकल गया रदीब इसे तरह मैं कारदी आगलो कांदा साम तू रोशन दानो निकल गया ते जि रोशन दानो काशर दे निकल गया रदीब अच्छा जी चौती चीज़ घजल दा हर शेर इंडिपेंडन्ट होंदा वैसे फाम दे ले आजनाल रदीब और काशर दी पगंदी जरूरी है लेकिन मौजवात मीनिंग्स हर शेर दे अलाग होंदेने यानि तूसे घजल दा कोई एक शेर चोक के अलाग कर लवो ते वो अलाग मुकमल मजमून ते मखहूम बियान करेगा एदी मुनास्बत एदी निस्बत अगर नजम अलाग चीज़ है क्योंकि नजम शुरू दो लाग एक अखीर तक चाहे हो तेन मिस्रेदी नजमे चाहे हो ती मिस्रेदी नजमे जो तक सारी नहीं पढ़ागे मुकमल मजमून या मखहूम सामने नहीं आदेगा जी आज हो है किताब पेज नबर दोसो भी पहला पहला ग्राफ तारफ दी जिते हैडिंगे एथो तक सिरफ तारफ होएगा एजड़ा उस्तो बादे एजड़ा अबजेक्टिव वास्ते में पढ़ देना हम चीज़ा इना दासल ना फजल हुसैन सी लेकिन इलमी अद्बी हलकियां विच पीर फजल गुजराती देना मारूफ सी 1896 में विच पैदा हुए इना दे अबबाजी देना पीर सायद पीर मकबूल शा गिलान पीर मकबूल शा इना दे वालत साब देना सी जड़े गुजरात दे मारूफ एक हस्ती ने शा दौला दर्याई शा दौला दा ना अकसर सुनिया हुएगा इना दासल ना वैसे पीर सायद कभीर उ देन शा सी लेकिन शा दौला दर्याई देना ना दर्याई दे कुल और दौला दौले शा दा चुआ तुसी एक्सर सुनिया हुएगा इस पीर साथ दी करामत है वे इना बज़ूर्गां दी कि जिना दे अलाद ना हुंदी हुए अथे जाके मनत मांदेने और अलाद अलाद अता फरमा देना लेकिन उपहली अलाद जड़िये वो इना दे में जाहरते देनी का दी वल्लाओ वालाद इस पारे अरके से दा अपना अपना पॉइंट ओ अच्छा जी एना दे अबबा जी पीर मकबूल शाह शाह दोलाद रहाई दे बार में गर्दी नशीन सी पीर फदल गुजराती साहब ने मैट्रिक 1917 विच गौ़र्मेंट हाई स्कूल गुजरात तो कीता उस तो बाद इसलामिया कालेज लोर एफे करन लई दाखल होए सी लेकिन 1918 विच छड़ के एक साल बाद ही छड़ के चले गए और में उन्सपल कमेटी गुजरात विच मुलाजमत कर दई 19 चुरेंजा विच जाप तो रिटायर होए इना दी एक बेटी सी और एक की दोत्रा यनी नवासा सी आप दा दोत्रा 1922 नो अचानक फौर्थ हो गया ओधी वफाद दी वजातों ओधी सदमे नाल आपे भी बाई अगस्त 1922 नो वफाद पा गए इना ने अर्दू पंजाबी वेच शायरी कीती और पंजाबी दी तकरीबन हर सिंफ वेच लिख लिखिया है इना दे शेरी मजमूवें डूंगे पैंडे टकोरां याद रखो इना दो किताबानों ही डूंगे पैंडे सारी मुकमल घजल दी किताबे और टकुरां ए नजम और घजल दी वेच शायरी किताबाने जड़ी याद पीर साफ दे जिंदगी वेच शायरी वेच लिखिया हुए है बाकी सारी किताबान खुत्बी तारा और अगे है ने वो बाद वेच लोगराने ऐडिट करके शायरा किताबानों अज़ आज़ी का लेना दा कलाम सारा किताबा, सारी चपिया हुई या किताबा और पुजान चपिया कलाम कठा करके पर्फेसर डाक्टर नबीला रहमान साहिबा ने कलाम पीर फजल गुजराती दे नानल शाया कीता है FPSC दी साइट ते दा ना इस किताब दा ना गल्त लिखिया हुआ कुलियाद पीर फजल गुजराती लेकिन याद रखो इस किताब दा असल ना कलाम पीर फजल गुजराती जी कलाम पीर फजल गुजराती दा वेरवा यानि इस किताब बारे चाहिजा कीए अथले टेबल बेखो जी तुसे टेबल बनाना नहीं है वैसे समझान वास ते लिखिया है कलाम पीर फजर कुजराती 700 बविंजा सफेदी किताब है डाक्टर नबीला रह्मान साहिबा ने सोद दिया यानि एड़ेट कारके तर्तीब देता है इन्हों 2010 पे छपी सी मक्सूद पब्लिशर्ज ने चापी है ठीक है जी कंपोजर मुहमद सुदीर साही ने किताब दा टाइटल हली माह उमर मैडम साहिबा दी डाक्टर नबीला रह्मान साहिबा मेरी यान टीचर भी ने है मैं पज़ा बीच मैना को लो पड़ता रहे हैं इन्हों दी बेटी हली माह उमर ने एड़ टाइटल बनाया है और बैग टाइटल होते किताब दे बैग टाइटल दे फीर फदल हुजराती साथ दी तस्थीर है अच्छा जी याद रहो जो दो भी किसे शायर दा कलाम एड़िट कीता जानता है तो उदे जमानी तरतीब मद नजर रखते ने लेकिन इना ने डाक्टर नबीला साहबा ने इस जमानी दरतीब दे बर अक्स कम कीता है मिसाल दे ताउर दे डूंगे पैंडे इना दी सब तो पहली किताबे जड़ी 1903 वेच शाया हुई सी दूसरे नमबर दे टेकोरा 1970 वेच शाया हुई फिर पंजाबी दा कुट भी तारा अन्छपिया नजमा घजला वगएरा सी इसे तरह अन्छपिया कलाम और फिर कलाम दा हाथ लिखती नमूना एंड वेच उना देता है लेकिन इना की कीता है 1981 वेच शाया हुण वाली किताब कुट भी तारा जिदे वेच हमदा नाता मदहां मनकबतां वगेरा शामिल सी ओ इना ने तबरकन एतरामन किताब दे शुरू वेच शामिल कीता है यानि जिस तरह साथी रवायत चली आ रही है कैसी हम सब तो पहले किताब वेच लिखने है ये शामिल करने उस तो बाद नईपाक से सलम दिनात लिखी जाती है उस तो बाद मनकबत होंदी है इना भी इससे तरही तबरकन बाईसे बरकत फून वस दे एक कुत्बी तारा किताब नो कुलियात वेच कलाम वेच सब तो पहले शामिल कीता है तो आनो वेच डिटेल लिखने ज़रूरत नहीं तुसी सरफ एक होई लिखो मैं तो आनो ज़रा शाड करवा देना के पीर फजल कुजराती साब अर्दू पंजाबी दे शायर सी पंजाबी वेच उना दे घजला दे मजमूँ है सिरफ डूंगे पैंडे ते टकोरा ने इस तो इलावा कुत्बी तारा ते कुझ अन छपया कलाम कठा करके डाक्टर नबीला रह्मान ने कलाम पीर फजल गुजराती दे नानल शाया कीता है बस इस तो ज्यादा लेखन दी लोगी पीर फजल गुजराती दी घजल गुई क्वेस्टिन पुछया जाएगा अक्सपेक्टिड क्वेस्टिन या फिर पीर फजल गुजराती नो पंजाबी घजल दा मुजदत दे इमाम मन्ने आ जानता है तो आड़ाइस बारे की खियाले जी ये दे जब एको पीर फजल गुजराती ने शुरू वेच उर्दू शायरी कीती वैसे या पक्तून सी पश्टो स्पीकिंग सी लेकिन रावल पिंडी वेच ज्यादा अरसारे इस बास्ते इना ने इंद को या पंजाबी वेच शायरी कीती एमदली साया पंजाबी अदब वेच अपने चुमिसरे या चार-चार मिसरें दे बंद इना लिखेने ओदी वज़ा तो इनतहाई ज्यादा शौरत दे हामिलने एमदली साया साप दी शगिर्दी वेच इना चुमिसरे लिखन दो आगास कीता लेकिन फिर बहुत जल्द इना महसूस कर लेच कि इना दी जड़ी तबा या तबीयते ओ ज्यादा सूटेबल या मोजू घजल लिखन वास्ते वे सो इना ने पज़ाबी घजल लिखनी शुरू कर देती और घजल नो फिर मुनफरद रंग ते मुकाम अता करके जदीदियत नाल हम आहन कराया और खुद इस जड़त दे या जदीद पज़ाबी घजल दे बानी मुझदद यानि तजदीद करन वाला कहलाए इना दिया घजला वेच कई था थे उर्दू तर्कीबा उर्दू लफसां दा फार्सी लफसां दा फार्सी तर्कीबा दा यदि वज़ा आया है कि जी शायद उस फेले पर्शियन जबान सरकारी जबान यानि इना दे जबाने वेच सकूला गाल जावेच पढ़ाई जांदी सी इस तरह आईकल उर्दू उस फेले ज्यादा रवाज फार्सी दा सी और वैसे वी साथे जन principals पंजाबी शायर ने अरभी फार्सी पढ़े होन दे सी इना दा भी अरभी फार्सी नाल और अर्दू नाल अच्छा खासा लगा उसी लेदा अर्दू फार्सी तर्कीबा इना नी पंजाबी घजल वेच वी आई हैं बलकि एंजी मैसूस होए जे मैं है, पंजाबी ही है, थलमा शेर वेखो, मैं जड़े रेफरेंस देते होए ने जी, तुसी यह रेफरेंस देंड दी लोड नहीं है, जड़ा शेर तो अनुआ असान लगे, अच्छा लगे, और तुसी विदाउट रेफरेंस है न विच्छो क कोई एक पोट कर सकते है, उनुआ मिसाल देता ओरते है, शेर तेरे जूर, तेरे सितम, तौबा, तौबा, मेरा दिल, जगर, होसला, अल्ला, अल्ला, इस शेर वेच्छ, एकवी लफ़ पंजाबी दा नहीं है, या उर्दू देने, या अर्बी देने, या फार्सी दे फेर भी पंजाबी घजल दा शेरे, या या यसी कह सकने है, कि उना दी घजल वेच्छ, उर्दू, फार्सी दा, रांग गालेबे, तेरे जूर, जूर केंदेने, जुलमनो, ज्यादतीनो, तेरे सितम, तौबा, तौबा, केंदेने, तेरे जुलमों सितम दी, कोई हाद नही मेरी तौबा, तेरे जूर करना हुआ, लेकिन मेरा दिल, जिगर, होसला, ल्ला, अल्ला, केंदर अगर तेरे जूर मेरी, बर्धाश्त दी भी कोई हाद नहीं, यानि मेरा जिगर, मेरा दिल न वढ़ाए, के मैं तेरा हर जुलम, सितम, बड़ी, खुश असलूबी नाल, बर पीर फदल गुजराती साथ जाब लाइन वेच सी पूरा इंडिया बिफोर पार्टिशन इंडिया तक इना दे मुख्तलिफ रिसालियां विच कलाम छपदा रहे हैं एह हुई वज़ा कि इना दे किताब चपवान दे जरूरत नहीं पाई इना ने मशूरों मारूफ शायर होगे क्योंको लोका कलाम पड़े या लोका विच मारूफ होगे अलके इना दे जमाने दे इना दे दोर दे इस तो ज्यादा आला पाई दे शायर मुझूद ने लेकन बस वो बिचारे बैकवर्ड एरिया ते विच मून दी बजातों परमोट नहीं हो सके उने इना दे इननी शौरत सी मुझायर है अधे शायर सी ते इना दे जरूरत दी नहीं महसूस होई गया अपना कलाम शाया करवान सो इना ने अपना जड़ी शौरते और अपनी जड़ी चीजे एधी बज़ा तो इना नो वड़े वड़ेल का बात यानि मुझदद और तजदीद करन वाला और इमाम जैसे लफ्स मिल गए हाला के इना को जदीदियत बहुत थोड़ी है यानि अगर ओवराल पीर फदल गुजराती नो पढ़ी है थे मेरा ख्याल है को 20-30% सिर्फ जदीदियत यानि जदीद तरीन मुझवाथ ने बाकी सारे रवायती मुझवाथ ने जड़ा सी है शेयर पढ़े आए इस सेम उर्दू और फार्सी रवायत वेच महबूब दी बेरुखी नो समने लेके आंदाए और रवायती मुझवाथ जदीद मुझवाथ नहीं है क्योंकि आज काल इस तरह दे मुझवाथ नहीं लिखे जा रहे क्या साब्दा मिसरा है और भी दुख हैं जमाने में मुझवाथ के सिवाथ सो ऐ चीजां महबूब दी जुलफां दी रुपसार दी अखां दी फलाँ टिमकां ऐस सारियां वक्त जया ने नेक्स्ट वेखो इदे वेच वी ओफ पर्शियन तर्कीब या उर्दो तर्कीबा लाएके आएने जादे वेखन मेरे सोने नूँ सोने शर्मिंदे होन पर यानी मेरे महबूब नूँ अच्छा है नूँ तुसी नातिया शेयर मना सकते है जी बड़ा खुबसूरत है नेक्स्ट वेख देने ते शर्मिंदा हो जन देने यानी उना दा हुसन मेरे महबूब दे हुसन सामने काटे मांद पैजन दा है फिका पैजन दा है गई वजदी फूग चरागा नूँ उना वेखो ने फूग वजणा पंजाबी तरकी वे चराग एथे उनने दीवा नहीं लाया सो चराग जड़ाए और दू फार्सी वेच इस्तमाल हुँदा है पंजाबी मतलब दीवा गई वजदी फूग चरागा नूँ और जड़ मेर मुनीर गया है मेर मुनीर जड़ाए चमकता हुआ दमकता हुआ सूरज उर्दू वेच और फार्सी वेच एतर की मुस्टली बहुत ज़्यादा इस्तमाल हुई कैनाधा है मेरा महबूब इस तरह दा रोशन मेहर मुनीर चमकता हुआ दमकता हुआ सूरज जैसा है कि वो जड़ भी जानदा इस्तमाले सारे चराग मांद पह जानदे नहीं यानि की मतलब है कि जो चराग ने मेरे महबूब दी एहमियत सूरच जैसा है और बाकी जड़े जन्हें भी खूबसूरत तो खूबसूरत लोग ने उना दी हैसियत दीवे तरह चराग तरह है यानि तुसी वेखो इमइजन करो जड़ा के दीवा या चराग जला रात वे ले सारे अलाके नो रोशन कर रहा हुँदा है सवेरे ज़िस पहले सूरच तलू हो हुँदा है स्ट्रीट लाइट्स चड़ियाने राती लोग दे रही हैं हुदी है जी में ही सुरह इतलू होंदा होना दी वैलियो बेलकुल खतम हो जान दी है, जी नेक्स्ट जी पहला मौज़ू तसवफदा रंग, फीर फजल कुजराती साफ दी अबाजी चूंके गदी नशीन सी, एवी बाद विच गदी नशीन बढ़ें, लेहाजा इन ने अपने शायरी विच तसवफदे मुख्तलिफ मौजवात बियान कीते ने, तसवफदे मौजवात असी, कलासी की, शायरी जी पढ़ें, इसके हकी की, वादत वजूद, वादत शहूद, दुनिया दी बेसबाती, उना विचों, एकोई दो ते ने थे बियान होए ने, जड़े तो अनो असान लगे, और तसी लिख सकते हो, लग जानदा फजल के नारे दे, विच वैन गमादे रुड़दा ना, वाल शाद ओला दर रहाई तो, सिख जे लेंदा कोज तारीदा, तारीदा वाल सिखना, यानि तैराकी का फ़न सीखना, शाद ओला दर रहाई, इना दे मुरीद, म इना दिया गदी नशीन सी, यानि बार में गदी नशीन दिया अबाजी सी, और तेर में गदी नशीन है सी, लेकिन है पिछली उमर वेची, इस लाइन इस पेशेवल आए, पहले है पहर दे टूर दे रहे, पढ़ दे रहे, स्कूल, कालिज, जाब, नोक्री, मुलाजमत रेटाइर्ड हुए, उस वेले, सुप्रिडेंट, सिक्स्टीन ग्रेड तो रेटाइर्ड हुए सी, उसकी आज़ी कल दे हाला आते मुताबक वेख लवो, सोलमा की कीमा स्केल वाला बंदा भी, उदी पूरी नहीं पह रही, यानि, फाइनेंशली उन्नों, मुशकले गुज अन्यवा, हर किसे दी पैर भी कीते जांदें, कोई फाइदा होए, कोई फाइदा हासल ना होए, खाम खाबस, बारहल कहांदे ने जी, फजल गुजराती के नारेते लग जांदा, वेच वेण गमादे रुड़दा ना, वेण कहांदे ने, पानी का बहाओ, बैता हुआ पा तारी दा, अगर उप पीर फजल गुजराती, अगर शादोला गरे आईदा मुरीद बन जांदा, उदे नारवबस्ता हो जांदा, ते उन्यवा दे दुखां, घर्दां, घमां, परेशानियां तो, निजात मिल जानी सी, एदे अलस्त जी है तो नो, तफसीलन दस्या सी, अलस्तो बे रबे कुम, की मैं तो अड़ाराब नहीं, सारियां रुगाने बायाक वकट जवाब देता सी, कालू बला, बेशक तुसा अड़ाराबे, उन्यों एह होई, कुरान मुजीद दी आयत नुए थे, के में बियान का बला कालू, यानि कहा, बला हाँ, बेशक तुसा ड़ाराबे, इन्यों एग्रिमेंट केंदे न, एहदे अलस्त केंदे न, एहदे मिसाग इन्यों केंदे न, बला कालू, यानि एग्रिमेंट करके, एहद अलस्त करके, अपने गले वेच, खुद गलामा, यानि फंदा पा ल यदो यह हुई न सैंस कि आला तरू ने सारी हैं रुओं कठियां करके एक रार ले आसी, सहाँ ने किया थि हां भेशक तुसा डरा बे अल्ला ने किया थि मैं तो अनुं दुनिया वेच पेज रहां वाँ इकरार करके, कहांड़ा है मैं अकरार करके हां बेशक्त तुसा डराब्वें तु जो moyंट है कर सकना है या कर कहांड़ा है है हुआ इह हुई agreement देते है इस commitment देते है मैं असल वेछ दुनिया बेछ आया हुआ है वादतलवजूद जी असी से में होई पड़े असी अगर तो अनों याद होए बाबा फरीद पहले शायर वादतलवजूद दा कुंसेप्ट फरीदा जंगल जंगल के आप हमें वन कंडा मूरें वसीर अब ही जालिये जंगल के आप ढूंडें सेम उसे तरही मैं टोरेया जंगल बेलेणू ओ हबल वरीदो नेड़े सी हबल वरीद मादरत पाने वाले पाईयासन कोज पुठियां दसा पुठियां दसा दस पाना केंदेने किसे नो कोज दसना पुठि दस पाना यानि गल्त रस्ता दसना डी ट्रैक करना गल्त पासे टोरना एक पाने वाले पाईयासन यानि एक बताने वाले ने बताया था और गल्त बताया था यानि मैंनो day track कर देता मैंनो घलत रस्ते उत्ते डोड़ देता मैंनो घलत बंदे वल पेज देता की दसना? के नदा हूण मैं मैं उन्हादे trust कर दा सी मैं उन्हादे कहण दे उन्हादा एतबार कर ले और हूण के नदा मैं बयान नहीं कर सकता नो तुसी आज़ भी समझ सकते हो कि जिस वेले पीर फदल गुजराती साथ या कोई भी बंदा किसे नाल वबस्ता होने दी कोशिश करदा है तो उन्हों कई लोग समझान वाले होंदे ने उन्हें एक मिसाल देया भी ये बुले नो समझान वना या पैना दे पर जाईया लेकिन हर किसे दा मौमला शाह नायत कादरी दे बुले शाह जैसा नहीं होंदा इस शेयर दिया भी सेंसा दी भाई है कि मैंनो काफी सारे लोका ने समझाया सी कि तू इस गल्थ किसम दे पीर नाल आमिल नालवबस्ता ना हो लेकिन मैं किसे दी कोई गाल नहीं मननी उन मैं डी ड्रेक हो गया मां घलत रस्टे होते पह गया मां उन के अदा मैं अपना आशिकवा किसे नाल कर भी नहीं सकता या नि मैं किनु दसा लोका दे मैनों आल्रेडी मना कीता सी या समझाया सी दुनिया दी बेस बाती सदाना केडमेन सामन वाली सदाना कोयल कूके यनी केडमेन बारश नू कहने ने कणिया नू कहने ने सामन महीना जदे विच बारशा बहुत ज़्यादा हूं कोयल बहार दे मौसम बागा बीच कूक दीए सदा नाबियां हेटा आके पहला पाणियां मोरा और इसे तरह मोर भी पीकॉक बहार दे देना विच बागा विच पहला पाण देने पहला पाणा यानि मोरा दा खास अंदाज नाल तुरना फिरना नचना और अपना उजड़ा नुमाईश करनी अपने उपपरानी मतलब कि ये दे विछ कहन दा कि सदा हमेशा ना बहार रेंदिये ना सामन रेंदा ना जिन्दगी रहेगी हमेशा ना दुनिया रहेगी यानि हर चीज़ खतम हो जण वाली, फना हो जण वाली है किसे भी चीज़ नो सबाख या सर्वाइव हासल नहीं इश्क दा जजबा अच्छा जी याद रखो एश्क साड़ा सुफियाना शायरी वाला इश्क नहीं है या आम इश्क जड़ा है, जड़ा उर्दू और फर्शियन तो साड़े कुल आया है इवन अर्बी तोंगी यदे विच महबूब और महबूब दिया बेरुखी महबूब दी जदाई बगएरा मौज़ू होनदा है इदे विच होन उस आश्क दी कैफियत बेहान कीती गई है जड़ा अपने महबूब दी जदाई विच मुसलसल दुख के तकलिफ बरदाश्ट कर दे है इस शेर किते कोई जदीदियत नहीं है प्योर रवायती किसम दा शेर है अगा तुख दियाने, तुख के बल दियाने, बल के मच दियाने, मच के बुझ दियाने लंबी बैरदाश्ट शेर है जी वे खुद उसी मिसरे दी लेंध किनी ज़्यादा है इक को ता जो पखन वे ची सीने आदे, उने आश्का कोल अंगेहार बखरे अच्छा जी यदि हैसियत की दसी गई है केंदा अगा आग जलन दी, आग बलन दी है मुझ दियान, बसलन आग तुख ना, पहली कहफियत इरज की होंदा है कि शोले नजर ना आ रहे हों सिर्फ तुख नजर आ रहे होए तुख के बल्दियाने, यानि तुख नेकलना आना बंध हो जाए और आग जलना शुरू हो जाए यानि जिस फ़ेले लकडीनों या ठापियानों आग लग जानती है ते फिर तुख नेकलना बंध हो जानता बल्के मचदियाने, मचण वाला जड़ा पुजिशने, यानि पांबर नो कहनते हैं बहुत ज्यादा आगदा अला हो फिर उस शुले खतम हो जानतों बाद कोई ले पिछे रहा जानते नहीं एथ या चार आग जलना दिया मुक्तलिफ कैफियात ने, जिना वेचिट टमप्रेचर अलग-अलग होनता है यानि सिर्फ अगर तोफ रही होए तुमा होएगा ते टमप्रेचर मिसाल देता ओरते 70 डिग्री सेंटीग्रेट होएगा, आग जिसले जलना शुरू हो जाएगी और पानी उबलना शुरू हो जानदा 100 डिग्री सेंटीग्रेट, फिर जिसले माच जाएगी कोई टाई, 300 डिग्री सेंटीग्रेट, फिर जदो बोच जाएगी अलग एदे नालवर्म कंपेरिजन दे रहा है, एको ता, यानि एको टमप्रेचर ते, जो पखण वेच सीनेया दे, एकोई टमप्रेचर होते, सीनेया दे वेच जो जलदे रहन देने, पख़दे रहन देने, ओने आशका कोल अंगयार बखरे, एथे अंगयार तो मुराद देल, यानि आशकान देल जड़ा है, वो अपने महभूब दी जुदाई वेच, बारा मईने, चबवी कैंटे, और अफते दे साथ देन, एकोई टमप्रेचर होते मुसलसल जलदा रहन दा है, मतलब कि यह, कि आशक लोग जड़ेने, वो अपने महभूब दी जुदाई वेच, आ आशक लोग इशक वेच, की की तकलिफ बरिदास्ट कर देने, पट्या जालम इशक जड़ेने, पट्या जालम इशक जड़ेने। अपना बना लेया या ऐसे आशिक जना नो इश्क हो गया उना दी हैसियत की हो गई और बेलकुल फकीरा जैसे हो गई फकीरा नाल रल गए नंगे पैरों खुले चाटे और उना दी हालग और कैफियत की हों दी ये पैरां वेच जुत्ती नहीं होंदी, नंगे पैरों, खुले चाटे, अपने आप दी कोई होश नहीं होंदी, यानि चाटे, वाला नूं कहन देने बाल खुले, डुले, रुले, और पुरपुर लमकन लीरा, लिबास दी कोई होश नहीं होंदी, उनने दा लिबास बिलकुल टुकडे टुकडे और लीना लीना हो गया होंदा है। यानि इश्क जड़ाए ओ बंदे नो की दा की बना देन दा, उधी हालत विगाड देन दा इश्क वेच फरहाद नो की नाल मेरे निस्बतान? अशीरी फराद जी एरांदी दास्ता ने एदे विज फरादी असाइनमेंट की सी कि उनने पहाड खोद गे एक नेर बहानी सी बगानी सी जारी करनी सी जोड़ी बादशादे मैल तक जावी और उन दुद्धी नेर होगे इंपोसिबल टास्क लेकिन दस्या जांदा कि उनने कल्य नेर खोद लई सी और बादशादे मैल तक ले गया सी जिसले बादशादे नो इसका अलदा पता लगा दो मकस्त की ऐसी कि जी बादशादी मंगेतर थी अँग भ्याश्वा थी आश्यक होगई लेज़ा बादशाद ने शरत रहे हर देएंगा ते भिये दिने आशर देएगा जीम गज्वा है पहादिती लेकिन जिस पे ले बादिशादी नों पता लगा किया थे अपने मिशन वेच काम्याब हो गया उन्हें एक मकार औरत तियार की थी और जिनने उन्हें जाके गल्त फैमी वेच मुब्तला कीता कि तू जिदे वस्ते नेर कड रहे हैं उते कदोदी बादिशादी भी भी बान चुकी है लेज़ा उन्हें उते ही अपने आप वे चुग कुदाल अपने सेर्विच मारी और खतम हो गया मतलब इस तरह दिया दास्तान है फरहाद और कल्ना बंदा एक गेंती नाल या ओक कुदाल नाल पत्थर पाड तोड़ देने नेर नहीं काड़ सकता ना मु कोई निस्पत नहीं यानि मेरा ते होदा कोई कंपैरिजन नहीं क्यों सीने आदे हो और ने हत्थां दे चाले हो और कहनता होदे ते सिरफ हत्थां दे चाले होए सी यानि गेंती या कुदाल नाल सिरफ हात जखमी सी मैं कहनता मेरा दुख और तो ज्यादा है क्यों के मेरा देल जड़ाए ओ छलनी है तीसरा पॉइंट सोज दे दर्द जी एवी ओ होई सोज कहांदे ने दर्द नू तडप नू शिद्दत नू एदे वेच महबूब अपने आशिक जड़ाए ओ अपने महबूब दे जुदाई वेचे जड़े जड़े दुख तकलीफा बरदाश्ट करता है ओ ब्यान होई ने मारे होई फिराग दे सदमे यांदे फिराग जुदाई नू कहनदे ने कहनदा है जुदाई दे सदमे दा मारे होई मारे होई आशिक जड़े ने गिन दे रेन सारी रात तारे आन जड़े आशिक अपने महभूबां तो दूर होंदेने जोदाई विछोड़ा बरदाश्ट कर रहे होंदेने क्यांदा उस सारी सारी रात तारे गेंदे रहनदेने अच्छा जी ओई की मी सदीदा जमाना नहीं सी लोकां को अल मोबाइल नहीं होंगे अच्छा जाओ तो दो सी वेखो देन रात दी मसरूफियत लोकां दी मुबाइल नदी गिंटी करन पै मेरे हज्जों होंदी तारे सिराणु कलद अस्माण विछोूं वेखो हूँर रात वेला आए स्माणा मालो दी नजरे और उसारी सारी रात नीद नहीं आंदी तो तारे वेखदा रहनदा है या गिंडा रहनदा है ऐती होन पीर साथ ने देवेच थोड़ा जा शूखी वाला एक कॉंसेप्ट दिता है कि वो असल वेच रात जिस पे ले होंदी है तारे निकलन गे तारे नजर आना यकीन नहीं है तारे दे दिन वेले भी मौझूद ने लेकिन सुरही दी तेज रोशनी दी वज़ा तो असी उनन वेख नहीं सकते जिस पे ले रात होंदी है नुमाया हो जन्दे ने नजर आना शुरू हो जन्दे ने पीर फदल गुजराती साहब ने आथे शोखी वाला अंसर की दाखल कीता है वो के अंदा असल वेचो तारे जड़ा दुख विछोड़ा बरदाश्ट कर रहा आशे के यह जि कहा लो के आशे कैसमझ रहा वे कि वो तारे अस्मान दे तारे नहीं ने गिंती करण पर मेरे हंज हुआ दी बलके ओ आस्मान विचों सेर कड़ के मेरे वाल वेख के मेरे अंसु गिंड रहे ने यह जि कहा लो के मेरी इस हालत होते मेरा मजाग उड़ा रहे मैंनो सोज फुरकत ने बखशे ने जेड़े सोज दर्द फुरकत जुदाई मैंनो जुदाईद दर्द ने जो बखशे ने ओ चाले जुदाईद दर्द दी वज़ा तो जुदाईद तकलीफ दी वज़ा तो जड़े चाले बन गए ने मेरा दिल चलनी हो गया है कहनदा है ओ बेशक मैं छुपांदा रहांगा लेकिन मैं अत्रू कदों तीक पींदा रवांगा कदों तीक होके दबांदा रवांगा लेकिन मेरी मेरे महबूब तो अधरखास ते कि मैंनों जऱा 10 दबे सिर्फ कि मैं कदों तकarse उदी जुदाई वेचा अपने मेरे याहोके जानी रोना दबा के रखना है यानि कह रहा है कि मैं महबूब दे जुदाई वेच हर तरह दर्द बरदाश्ट करन वस्ते ते आरा लेकिन मैंनू सिर्फ ऐ दास देता जाए कि ऐ मुसीबत ऐ दुख ऐ दर्द ऐ तकलीफ किना अरसा बरदाश्ट करने चोथ खाजी वाइज ते जाएद दा असली रूफ ऐभी अर्दू फार्सी रवायत वेचो साड़े को लाया है अदर वाइज साड़े पजाबी शाहरी वेच है वाइज ते शराब ते साथ की दे अरला परला कुई को सेप्ट नहीं है तुसी सूफी शायर चारे पड़े ने कोई उनवेच जिकर नहीं है रहनदा है वाइज नू अठे पैर घूरानदा ख्याल वाइज केंदे ने मेंबर उते बैगे नसीदा करन वाला मौलवी केंदा मौलवी नू वाइज नू नसीद करन वाले नू अठ्टे पैर एककोई मौज़ू सुजदा है और वो मौज़ू हूर इस दोजफ योगे नो एक पारसा जाता सी मैं पीर फजल गुजडाती कह रहा है कि मैं इस दोजफ योगा यानि मौलवी नो कह रहा है कि आद दोजफ विच सडन योगा है मैं समाई दाजी के बड़ा पाइस पारसा बड़ा प्रेजगार बंदा है एवाइज जोग तुआ डेनू की नूर नमाजी अखनगे एवाइज ए नसीयत गरनमाले एए मौलवी तेरे जोग नू नमाजी और खास ताउरते नूर नमाजी नूर नमाजी तो की मुराद जड़े सही माईने अवे चलना ताला नू याद कर देने के अंदा हो तेरे जोग नू की समझनगे के तुँ हर जुमे कहाणी हूरां दी पाबैनी हजरत ठीक नहीं इना दोना शेरां दी तफीम वस्ते होई मिस्रा फैस दा जड़ा पहले पड़े आए और भी दुख हैं जमाने में मुहबत के सिवा यानि हूरां दो इलावा भी मिंबर दे बैठे मौलवी नू बियान करन वस्ते सौ किसम दे मौजु आतने लेकिन उसरफ और सिरफ हमेशा हर जियों में इना उत्ते ही फोकस करता है जाहिद वेच नमाज चितारे चितारना याद करना जाहिद अबादत कुजार अबादत कुजार बंदा याद करता है पुलियां हुई या गलना यानि नमाज पढ़न जदो खिलोंता है ते सारियां जड़ियां गलने पुलियां हुई या गलने उसे जेन वेच आ जादियाने यानि आसी कंसेंट्रेट नहीं कर दे तुसी अपनी मिसाल मेरी मिसाल लेलना वो बंदा कदी नमाज पढ़न खिलोता हुए खास तौरते पजर दी नमाज पूरे दिन दे रूटेन होदे जेन वेच चल रही हूं दिये आज कल ये मैं साड़े छे वजे जमात हूं दिये बंदा कडियूती नजर हूं दिये कि मैं साथ वजे करोने कलना है बच्चे आनू शरणना है आठ वजे मेरा लेक्चर है बारा वजे मैं लंच करना है फिर मैं अकैडमी आना है ये वो फिलाटे में एदे परक्स सब्बे गल्ला विच नशे दे देन विसार शराबी नशे विच शराबी जड़ा हूं दा है शराब पी के सब को दुनिया तो हर शे तो बेनियाज गोजन दा ये उस सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ उते अपने महभूव उते कंसंट्रेट कर लेंदा बड़ा मारूफ शाहिद अदरत अली ता वाकिया है उन्हें उतीर लाग गया सी तो उतीर शिदत तकलीफ दी शिदत नहीं ज्यादा सी कि उप करना मुमकन नहीं सी तो उन्हा फरमाया सी कि जिस पर ले मैं नमाज नीद के खड़ा हूँआ उस पर ले तीर कर ले जाए जिस पर ले उन्हा नमाज वेच यानि कंसंट्रेट की था नमाज खुशूओ खुशूनल नीद ले ते ओ तीर कर ले गया थे उन्हें पता भी नहीं लगदा तो इस तरह दी नमाज भी ज़रूरत दे ओ कहनदा ऐज जड़ी कंसंट्रेशन है ऐज जड़ा गोरो फिकर है ओ साठे बर के बंदे गोल नहीं है और सिर्फ शराबियां कोल हो सकता है कि ओ शराब दे नशे वे जोतो के सिर्फ किसे एक उते फोकस ये कंसंट्रेट कर देने इनसान दोस्ती पंजबा पॉइंट जी मज़धारे जिन्हों असी जदीदियत दा टैग ला सकने हा हालाते हाजरा दे मुझवाते दे वेश बेहान हो ये गर्जी दोस्त जड़े ने ओले वेच जिसे नहीं हों दियाने गर्जा ओ उ उल्फत ठीक नहीं केहनदा ओ उल्फत ओ महबज़ ओ चाहत जेदे वेच जेदे पर्दे वेच कोई गر्ज छुपी होए उला पर्दा यानि बेलोस मुवबत आजकल नहीं है आजकल अगर कोई किसे नहल मुवबत है कोई चाहत है कोई उल्फत देते हो दे पिछे कोई ना कोई गर्ज जरूर वबस्ता होएगी जिस पारों कटें जान देने मतलब और चाहत ठीक नहीं और केंदा जिस ये दी वज़ा तो जिस मुवबत दी वज़ा तो अपना कोई ना कोई मतलब पूरा कीता जा रहा हुए ऐसी मुवबत ऐसी चाहत था कोई फाइदा नहीं केंदा अगर यार खुशनूद यानि खुश होन थे फिर कोई भी मुशकल टफ टाइम दोस्त चाणवाले हमदर्द लोग नाराज होन ते फिर मुशमें बहार भी अच्छा नहीं लगदा और अगर चाणवाले सही माई ने अवेज़ा दोस्ती ने बानवाले लोग होन देने और नाल होन ते फिर मुशमें खिजान दी भी कोई परवाद नहीं बंदा मुशकल तो मुशकल वकत विच भी सर्वाइव कर जन दा है उत्तों बहुत कोई कोई होन दा है विच्चों यार किसे दा सो परसेंट दुरूस्त गल आज गल दे मौल दे मुताबक बजाहर हर बंदा तो अड़ा दोस्ते लेकिन विच्चों अंदरों दिलों कोई एक की होवेगा ओके वेले विर्ला कोई बंडे पार किसे दा तो आड़े 5000 फेस्बुक फ्रेंड्स ने लेकिन तो आड़े वस्ते बेकार ने कैंदा तो आड़ा असल दोस्त ओह ही होवेगा और कोई विरला, कोई एक, कोई एक दो होनगे जोड़े मुश्कल वकट गई तो अड़े नाल स्टेंड करनगे Otherwise वैसे तो अड़े आसपास दोस्ता ना जुम गटा होएगा लेकिन मुश्कल वकट गई तुसी किसे कदे वर देनो ही अपना हमदर्द पाऊगे पई जदो मुसीबत होके थे सब एकन दुकन नस गए संग किमेत रोड़े यारा ने मैं दसनो नसां की दसां एह होई इससे ही रदीफ दासी पहले शेयर पढ़या सी ओ दही कि जदो मुसीबत आई सारे एकका दोका करके चट गए यार दोस्त केमे कहनदा है दोस्तियां चट गए संग तोड़ गए मैं कहनदा होन दस नहीं सकता की दसां यानि इस तरह समझो के जिस वेले मैं इना दोस्ता नाल बेवफा दोस्ता नाल दोस्ती कीती ते मैंनो बड़े लोका ने मुखताद कीता समझाया की तू इना नल वेबस्ता ना हो लेकिन मैं किसे दीगाल नहीं मननी लेएज़ा होन मेरे नल जो होया ए एह हो इह नहीं होना सी मैं तकिसे नल शिक्वा भी नहीं कर सकता यनी जो को मेरणाल हुआ है, मैं अपनाय दोख किसे नाल भी सान जा नहीं कर सकता जंगल दे विच नंगे पैरी, फिर सोदाई वड़या पागल, सोदाई, दिवाना, जंगल दुनिया तो टांगा आके, दुनिया दारी तो टांगा आके जंगल विज पनाल हैंड वस्ते चला गया उधा ख्याल थी कि शायद उथे इनसान नहीं होन गये थे उथे मेरा वार्म वेलकम होएगा लेकिन उथी गल्प फेमी सी उठ उठ फिर अगों एक वारी मिलिनी कीती खारा मिलिनी रसम हों दीए जी शादी वेया दीजिए पहले बाराद कुडी दे कारां दीए थे ओवाले मुंडे वाले अनाल आपस वेच मिल देने जफियां पांदेने और कोई न कोई तोफ़ा आपस वेच अक्सचेंज कर देने खारा ने सब तो पहले उननों वेलकम कीता नंगे पैरी सी और वेलकम करन वाला सब तो पहला कौन सी कंडे ओखे वेले फजल मेरे वाल गेरा हाथ वदाए ऐपीर फजल गुजराती मेरे वाल मुश्कल वक्त वेच गेर लोग काम आए मान तरान जेदा सी मैनों पूसना लिया सारान जेदे होते मैनों मान सी बरोसा सी एतमाद सी ओही मेरे काम नाया या ओही मैनों पुछण नाया शोखी ते तन्सों में सहा पीर साब दी शायरी दी खास गाले जी जिदर जिदर राखे मैनों ओधर ओधर जावा कुछड देल दा बाल आयाना लेके पे आखे डावा आयाना कहांदे ने बच्चे नों बाल नों ना समझ बच्चे नों छोटे बच्चे नों देल कुछड देल दा बाल आयाना कहांदा है कि इंसानी जिसम दे खब्बे पासे जड़ा देल होंदा है और गोधी वे चुक्या होया बच्चा उनों गोद चुके बच्चे नों नहीं पता की अच्छा है की बुरायो तो उनों डेमांड कार देगा कि मैंनों खेलन वास्ते चांद चाहिए जड़ा इंपोसिब आले नहीं पूरी कीती जा सकती इससे तरह क्यांदा मेरा जड़ा खबे पासे देल ले बिलकुल हैंजी है जो मैं कुछ छड़ गोद वे चुकिया हुए चोटा बच्चा हुए और नाजायज के समदियां हर वेले मेरे को लो खायशात करदा रहेंदा क्यांदा मैत है जो मैं बच्चा चुक के खड़ाईदा उससे तरह देल नो भी चोटक के फेड़ रहे हुए लेकिन इस तरह ना समझ बच्चा है के हर वेले मुख्तिलिफ के समदियां ना जायज के समदियां ना पूरियां कीतियां जानवलियां खायशा करदा रहेंदा है मनफिक अधरादी मजमत जे सुन लेंड दुश्मन ते दुश्मन भी रोमन मेरे नाल जो कीतियां आशना ने आशना के अंदे ने दोस्ता नो वाकफ करान केंदा मेरे नाल मेरे दोस्ता ने वाकफ कारा ने जो कुछ कीता अगर आद दुश्मन सुन लैंड ते ओभी रोन ते मजबूर हो जाण असान जाहिद दे वेखे फजल करतूत ऐ पीर फजल गुजराती असी जाहिदा दे अबादत गुजारा दे करतूत वेखे ने शराबी मुफट वेच पंडे होए ने शराबी जड़े ने मुफट वेच बदनाम ने उसकी आईकल सोशल मेडिया वेखलो परया पे आए जाहिदा अबादत गुजारा मौलविया पीरा दे करतूता नाल मुबालगा राई एग्जाजिरेशन शायरी दा खास वस्फ होंदाए जी किसे चीज़नों हदों वद चड़के बियान करना है आज दीद दे चानदी आस लगी जरा शाम तक जेरे निकाब रहना कियांदा आज मैंनों मेरे महबूब दी दीद यानि दीदार दी आसे उमीद है कि अज मैंनों मेरे महबूब अपना दीदार करावेगा जरा शाम तक जेरे निकाब रहना लेकिन कियांदा मेरे महबूब तो रिक्वेस्ट है वे कि ओ शाम तो पहले अपने मूँ दो चेरे तो निकाब ना हटाए कि ते डीगरी नोजे ना खोल देए कि ते इस तरह ना होए कि ओ निकाब हटा दे और उदा चांद जैसा चेरा वेख के तेरा वेख के मुख महताब साकी महताब चांद मुख चेरा चांद जैसा चेरा वेख के बीगरी नोजे ना कूल दईए बीगर केंदे ने असरदा वक्त केंदा एंजना हुए के तेरा चमकदा हुए चांद वरगा चेरा वेख के रोजेदार वक्त तो पहले यानि असर वे लई अपने रोजे तोड़ देने अधर रोरो असी बेहाल हो गए पीर फदल कुजाती साथ फर्मा रहे ने कि रोरो के साड़ा बुरा हाल हो गए या बेहाल हो गए और ना समझया हूलिया खेट देने और महबूब ने की समझया कि हूली खेल रहा है यदि सेंस की यह रत बिनिया अखियां साथ करके रत बिनिया खोन से भरी हुई अंखें यानि खोन के अंसू बहा रही अंखें एग्जाजिरेशने बंदा जिनना भी दुखी जिनना भी खोन दे अंसू जिननावी आंसु बहाले, खुन दे आंसु कदी नहीं हो सज़े, असान जदो दामन गुल अनार कीते, दामन कमीज दा, दामन चोली, उदी सेंस है बन दी है, कि मैं जिसले कमीज दे दामन नाल अपनी अख दे आंसु साफ कीते, जो खुन दे आंसु सी रात भी नहीं है, रात खुन नू केंदेने खुन दे अंसु जिस वेले कुड़ते दे दामन नल साफ कीते ते ओ अंसुआ दे जड़े दाग या लाल करण दे जड़े स्पाट सी ओ बिल्कुल इस तरह दे स्पाट मेरे कुड़ते उत्ते आगे जिस तरह अनार दे फुला दे दाग या अनार दे ते ओ जड़ाए आशेक अपने महबूब दी जुदाई वेचे खून दे अनसूर हो रहा सी ते महबूब ने इंतहाई ला परवाई नाला समझेया किया कोई रोश हो नहीं रहा बलके हूली खेल रहा है और हूली तो अनुपता रंगा नल के ली जांदी है और रंगा देता अगे दे जिसम उते कुड़ते यां उते लगे होई नозмड़ी राज की अज्ये ना लबांदी दीद की ती क्यांदा हाले मैं सिर्फ हो दे हूंट वेख रहा छी तर रजना उन दे तसली सैटिसफेक्शन कियानदा मैं उते हूंट वेख रहा छी और मेरी तसलीग नहीं सी होई अख्छां जुल्फ ओधी होते जाँ पईयां होन फौंटा तो आख्दा किनना फासला है केंदा हे फौंट वेख्दा वेख्दा अचानक मेरी नजर ओधी जुल्फ ओते जाँ पई होंट तों जुल्फांजड़ियां लटक रहियां सी उदे ते नजर जा पई रसा बन के जालम ने खेच लहियां केंदा मेरियां कश्टियां आबे हयाद विच्चों आबे हयाद यानी जिन्दगी मिट्स ने ना इदे बारे कि वो पाणी है जिन्दगी जड़ा पी लवे वो सारी जिन्दगी उन्नों मौत नहीं आदी हमेशगी हासल हो जाए खाजा खिजर अलाइसलाम बारे मिट्स ने कॉंसेप्ट्स ने कि उन्हाबे हयाद पीता हुए और पाणी दे पीर ने और हमेशा वास्ते जिन्दा ने के अदा मैं अच्छी खासी जिन्दगी गुजार रहा थी मेरी आबे हयाद वेची कश्टी सी लेकिन जैसे ही मेरी उद्यां जूलफां उत्ते नजर पई ते उन्हां जूलफां ने मेरी कश्टी नो पाणी विच्चों खेचके आबे हयाद विच्चों खेचके मौत वाले पासे लेगेंगा एग्जाजीरेशन जी मुबाल का रही कोई एदे वेचा राकीकत नहीं है हाँ अलबता शाहर दा जड़ा पोईटे का प्रोच तखयले वह बहुत खूबसूरा थे पीर फजल गुजराती साथ दा पोईटे का प्रोच जड़ा है शेरी तखयल जड़ा है या घजला में जड़ा तखजल वाला पहलू है उदे वे तो कोई इनकार नहीं लेकिन जड़ा है जदीदियत वाला मौजब है ऐ बहुत थोड़ा पंजाबदी रैतल बैतल जी पंजाबदा रेंड सेंड दिल थे आखदा है फजल पट चीर लईए मई वालदी करिए मिसाल कायम पीर फजल गुजराती गुजरात दा रेंड वाला सी और सूनी मई वालदी दास्तान भी गुजरात दी दास्तान है केंदा है पीर फजल साब फर्मा रहे ने के मेरा देल करदा है मैं भी महीं वाल दी तरह पट चीर लमा थाई पट यह दा हो है ना उन्हें अपने महभूबा सूनी वास्ते अपने थाई पट तो गोश्ट उतार के रोस्ट करके उन्हों पेश कर देता सी मैं वाल दी करी ऐमे साल कायम की मतलब कहान दा कि मैं आजवी पट चीरन वास्ते ते आरा है और मैं वाल जैसा बनन वास्ते ते आरा है लेकिन पके कड़े दे बाज पर ठिल दे नहीं पक्के कड़े तो बगैर तैर दे नहीं उन महभूब जो शेर गुजराद दे नहीं जैसे वेले उनने अपना थाई तो उननों उतार के रोस्ट कार के पेश कीता तो फिर उन रोस जड़ा मैवालों नों मिलन वासते आंदा हूंदा सी उनने सूनी नहीं नमिटमेंट कीती कि अनुन आज तो बात तू नहीं आमेगा मैं तो नहीं मिलन वासते आंदा हूंगी तो कमियार दी बेटी सी जायर भरतन अच्छा खासा उनुन सेंस और समन्झ सी रोज कड़े दी मददनाल जैसे तरह ट्यूब दी मददनाल पानी वेच तैरिया जान दा कड़ा भी अंदरों खोखला हूंदा है तैर के जान दी सी लेकिन एक दिन उदी नांद ने होदा हो कड़ा एक्सचेंज कार देता और पक्के कड़े दी बजाए कच्चा कड़ा उते राख देता उन्होंने कमिट्मेंट भी की थी होई सी उन्हें मिलन वास्ते भी जरूर जाना सी जेमें कड़ा पानी वेच रखिया वो खुर गया और उस दिन दरिया विच सहलाब तेज होन दी बजा तो वो सहलाब दी नजर हो गई पक्के कड़े दे बाज पर ठेल दे नहीं होन महभूब जो शैर गुजराद दे नहीं यानि की कहनदा पर यह कहना की चार रहा है सेंस की यह कि मैं आजवी मैं वाल बढ़न वस्ते ते आ रहा है पट चीरन वस्ते ते आ रहा है लेकिन गुजराद शैर दे लोग उन सोनी जैसे बावफा नहीं है ओ तेरन वस्ते हुन कच्चे कड़े नहीं बलके पके कड़े लब देने यनी गुजराद दे लोकां विच्चों वफा खतम हो गई गजल दा मुनफरद रांग दे असलूब आज एको वारी निकल गईयाने कसरां सारे साल दिया चार देना जी आवला बेशक स्केप कर देना उसी आट नो पॉइंट सी कर देने केंदा है आज पूरे साल दी कसर एको वारी एको देन वेच निकल गई है आज साल गेरा सी साकी दी आज हत्ती पापा पीती है साकी शराब पलान वाले नो केंदे ने केंदा आज यो अपनी साल गेरा वेच मस्रूफ सी बिजी सी लियाजा सी बेहसाब हत्थी पाप आगे यानि बगएर किसे मैयर मेंट तो या बगएर किसे हिसाब किताब तो पीती है ये सित्वार मिलन दावादा हुया नाल साथे वेखो महभूब भी कैसे हूं देने और आशिक वेखो कैसे हूं देने कि महभूब थी हर जड़ी मतलब मजाग कहा लवो या जड़ा तिचकर कहा लवो उननों सच समझ लेंदेने यानि महभूब ने इतवार नो संडे नो मिलन दावादा कर ले आए खबरे मैशर दे देना आउना है ओ इतवार किसे दा और आशिक वेखो केटा पोला पाला है उनने यानि पुछ या केटा संडे वे ए संडे वे नेक्स्ट संडे वे या कोई जनवरी दा संडे वे फरवरी दा संडे वे या दोजार बी दा संडे या इकी दा संडे उन अपने महभूब दे उडीग विच बैठा होया है और हर इतवार बैठा हुए है कि इतवार नो है मेरे महभूब ने मिलन आना है और हो कहनदा है कि कोई पता नहीं पता नहीं होनो इतवार जड़ा है रोजे मैशर आवेगा नविया ने वेकडिया सिन्फा वे इतबा अजमाई बड़ा खूबसूरत है जिया जरूर लेख लेना पीर फजल फावनों घजल उते ना अबूर हासल सी क्यों घजल रंग वेच घजल फार्म वेच घजल दे सिन्फ वेच हर एक सिन्फ हर एक मौजू बिहान कर लेन देसी मसलन हमदा में होना घजल वेच लिखियां घजल दे फार्म जन्नात तामन कबता ऐस सारी चीज़ां घजल दे फार्म वेच लिखियां कोई नहीं रोकन टोकन ठाकन हूडन हटकन वाला पांजे लफजां दा एक कोई मतलब है बाद बच्चे पुछ दें जी लाल सुरख लिखन दा की मकसद है जिसले लाल दा मतलब भी हो होई है सुरख दा मतलब भी चिटा सफैयाद लिखन दा की मकसद है काला सया लिखन दा की मकसद है सो ओ होनदा है गालनू स्ट्रेस देन वासते उन्हें नहीं आप पांजे लफज दे, पांजे वर्ब्स ने पंजाबी दे, पंजा नहीं कोई मतलब है इने जड़े यूज कीते ने, लेकिन गाल नों स्ट्रेस देन वासते, ताकीद करन वासते, कोई नहीं, रोकन, टोकन, ठाकन, भोडन, हटकन, पंजा लफजां दा, पं चुकडी केंदेने, चुकडी पर न, केंदा है, मेरी घजल दा, शोख, हेरन, हर पासे, चुकडीयां पर दा, फेर रहाए, हम्द मनाकिब, नात कसीदा, तहनियत, मरसिया, केंदा हम्द होए, मनकबत होए, मनकबती जमा मनाकिब, नात होए, कसीदा होए, तहनियत, तारीफ वेच इना सारे खियालानों बड़ी सहुलत नाल बड़ी असानी नाल बियान का सकना मां मुकदी गाल जी और एंड अगर अखीर वेचा मुकदी गाल जी शेर वेखलब हो को पीर साथ मोफने होते किना मतलब मांड सी किना गरूर सी गुमांड सी उना समझेया के शायद तो बगएर पंजाबी घजली खतम हो जाएगी फजल होरा ने बदल देता है पंजाबी दा रंग पीर फजल ने पंजाबी घजल दा रंगी बदल देता है या इलाही दौरे हाजर दे गजल खाना दी खैर ऐ रब लिजट हुन दौरे हाजर दे जड़े नमे गजल को शायर दे ओ की लिखन गे तो आए गल्त फैमें है जी हर किसे दी मैं अगर कवा कि मैं नहीं हो वागा ते दुनिया रुख जाएगी कदी किसे बगयर दुनिया नहीं रुखी पीर साथ दुनिया तो तश्रीफ ले गए उस तो बाद आज पजाबी घजल किते दी किते खड़ी है नेक्स्ट पोईट असी रौफ शेख पढ़ा गे तो तो जी तो अनुँ अन्दाजा होएगा कि जड़े टीजदेतं वाले जदिदियत वाले मुझदद वाले और एमाम वाले जदीदियत दा एमाम ऐटेग पीर फदल कुजराती साहमनों नहीं जच्डे बलके ऐटेग रौफ शेख साहमनों जच्डे ने जिना नहीं वाकिए जदीद त्रीन और अल्ट्रा मॉडरन ट्रेंड अपनी घजल बेच दिते नहीं तो बरहल अगर पेपर जी तो अनुमें क्वेस्चन आ जाए तो तुसी ये स्टेटमेंट नो ही डिफेंड करना है क्योंकि जाहरे जड़ाए दे उत्ते टैग लग गया है उन्हों असी हटा आ नहीं सकते उन्हों मेरा जड़ा तज़िया या अनलसे जे उन्हों मैं पेपर जगर लिखागा तो एक्जैमिनर जड़ाए उन कहेगा वेखो जी पीर फजल गुजराती दे हवाले नार दे एवलिया चीजां अथेंटिक ने और एन ए स्टूडेंट ने अगेंस्ट लिखिया तो तुसे इससे स्टेटमेंट नो डिफेंड करना है अल्ला हाफिस